हाय फ्रेंड्स, मैं उपेंद्र कुमार पांडे, आप देख रहे हैं PANDIT UPENDRA STUDY CLASSES में। गाइस, मैं जैसा कि आप लोग को Machine Design के chapter 5 design of joint के कुछ टॉपिक आपको नेक्स्ट क्लासेस में मिले थे। जैसा कि आप लोग को मैंने कटर जोड़ और कटर जोड़ के प्रकार और एक जोड़ को मैंने बताया था, मतलब स्पगाट या सॉकेट कटर जोड़ के बारे में मैंने कल डिस्कशन किया था। आज का टॉपिक होने वाला है तो स्लीव या कटर जोड़ क्या होता है, इन सभी टॉपिक के बारे में पूरा स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। तो यहाँ पे वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, तो वीडियो लास्ट तक देखना है, तभी आप लोगों को समझ में आएगा। ये टॉपिक मैंने जो कटर जोड़ के प्रकार के बारे में बताया गया था, मतलब टाइप ऑफ कटर जोड़ के, तो उसमें मैंने एक जोड़ के बारे में बात किया था। आज मैं दो जोड़ के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे कटर जोड़ के अंतर्गत आते हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, पहला वाला टॉपिक स्लीव या काटर जोड़। अब स्लीव या काटर जोड़ का मतलब क्या है? काटर जोड़ मैंने क्या बताया गया था, एक होल के माध्यम से, मतलब क्या होता है, एक सॉकेट होता है और एक स्पगाट होता है। सॉकेट के अंदर स्पगाट प्रवेश कराकर उसे एक कटर के माध्यम से फिक्स कर दिया जाता है। जैसा कि आप लोग को कल मैंने फिगर के माध्यम से पूरा स्टेप बाय स्टेप बताया था। आज मैं आगे इसके देखेंगे, इसका डिफिनीशन देखते हैं। तो डिफिनीशन हमारा क्या कहता है कि दो गोल छड़ों को जोड़ने के लिए, मतलब उसमें क्या होता है, एक गोल छड़ों को जोड़ने के लिए, ठीक है, मतलब दो छड़ों को जोड़ने के लिए वहां पे किया गया। कोई भी छड़ हो सकता है, गोल हो सकता है, फिर चौड़ा हो सकता है, कुछ भी किसी प्रकार का हो सकता है। बट यहाँ पे स्लीव या मफ, स्लीव या कटर जोड़ का इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, तो दो गोल छड़ों को जोड़ने के लिए किया जाता है। कभी-कभी एक स्लीव या कटर जोड़ का प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार का जोड़ में खोखली बेलनाकार स्लीव या मफ को जोड़े जाने वाले छड़ों को चढ़ाकर प्रत्येक छड़ों में अपने छिद्र में एक एक कटर डाला जाता है। तब कटर को ठोका जाता है और छड़ों को बीच की दूरी कम हो जाती है और अधिक मजबूत जोड़ बनता है। मतलब क्या होता है कि आपका एक बेलना आकार का होता है और बेलने आकार में मतलब क्या है, आप बेलन देखे होंगे तो बेलन में क्या कर दिया जाता है, दोनों तरफ से एक गोलक प्रकार की छड़ यूज कर दी जाती है और छड़ लगाने के बाद उसमें जो बीच में एक खांचे बना दिए जाते हैं दोनों छड़ों के बीच में, उनमें कटर लगा देता है और कटर लगाने के बाद ठोक देते हैं, वो जोड़ आपका पूरा मजबूत बन जाता है। ऐसा जोड़, ऐसा जोड़ क्या कहलाता है आपका, स्लीव या कटर जोड़ के अंतर्गत आता है। यहाँ पे जैसा कि आप फिगर के माध्यम से देख पा रहे हैं, ये, ये आपका कौन सा फिगर है, ये देख पा रहे हैं, इतना पूरा पार्ट, ये पार्ट, ये पार्ट और ये पार्ट, ये पार्ट, मतलब आपका ये पूरा गोला प्रकार का है, मतलब गोल आकार का है, ठीक है, गोल आकार का है। और वहीं पे क्या कर दिया है, एक छड़ इसको लगा दिया गया है, एक छड़ इसको लगा दिया गया है, ठीक है, दो छड़ लगाई गई हैं। और वहीं पे आपको यहाँ पे जो बेलना आकार में, मतलब बेलन टाइप में और ये छड़ों में, दोनों में क्या किया जाता है, छिद्र बना दिया जाता है। छिद्र में क्या किया जाता है, इसमें कटर में प्रवेश कराकर उसे क्या कर दिया जाता है, ठोक दिया जाता है, ठीक है। तो जिससे जो आपका जोड़ होता है काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से जोड़ का कहलाता है आपका स्लीव या काटर जोड़ के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करें वहीं पे तो नेक्स्ट टॉपिक आता है जिब या काटर जोड़। अब जिब या काटर जोड़ क्या होता है? काटर जोड़ की भांति ही होता है। जिब में क्या होता है, आप एक जिब लगा दिए जाते हैं, मतलब क्या होते हैं कि आप देखे होंगे पिन वगैरह में, पिन वगैरह में क्या होता है, एक जिब लगाए जाते हैं। जिब के माध्यम से क्या होता है, उसमें जो नुकीले पार्ट होते हैं उन्हें बाहर निकलने की आवश्यकता, मतलब बाहर निकलना असंभव हो जाता है। तो उन सभी चीज़ों को मतलब फिक्स करने के लिए या फिर कहने का मतलब ऐसे जोड़ को जिस जहाँ इसका जोड़ प्रयोग किया जा रहा है एक पट्टिका लगा दें और पट्टिका के माध्यम से उसे फिक्स कर दिया जाए तो जोड़ क्या कहलाता है आपका, जिब या काटर जोड़ के अंतर्गत आता है। यहाँ पे इसको हम डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे तो डिफिनीशन हमारा क्या कहता है कि एक जिब कि एक जिब या काटर जोड़ का प्रयोग बहुधा कनेक्टिंग रॉड के बड़े सिरे पर किया जाता है। मतलब कहाँ किया जाता है, तो इसका प्रयोग कनेक्टिंग रॉड के सिरे पर किया जाता है, ठीक है। आगे बात करें, इस जोड़ में जब काटर के बिना जिब का प्रयोग किया जाता है तो काटर की सतह स्टेप की अंदरूनी सतह के बीच में घर्षण के कारण मुड़ने की संभावनाएं होती है। मतलब क्या है कि आप, आप देखे होंगे क्या होता है कि जब आप जब आप बेलन में क्या होता है, दोनों क्षणों में प्रवेश करा जाता है और कटर के माध्यम से उसे फिक्स करा दिया जाता है। फिक्स कराने के बाद कुछ समय तक वो प्रोसेस तो अपनाता है, बाकी फिक्स रहता है, बाकी कुछ समय बाद क्या होता है कि जो काटर होता है वो थोड़ा बहुत ढील हो जाता है। ढील होने की वजह से मतलब हल्का फुल्का ढीला हो जाता है। ढीला होने की वजह से उसमें कुछ ना कुछ घर्षण उत्पन्न होने लगते हैं, होने लगते हैं कि नहीं होने लगते हैं, तो होने लगते हैं। तो उनको रोकथाम करने के लिए खपीच का प्रयोग करता, मतलब क्या बोलते हैं, आप चारपाई में देखे होंगे, चारपाई में जो पावे होते हैं और वो फाटियाँ होती हैं, पावे और फाटियों के माध्यम से जब क्या होता है उसमें कुछ ना कुछ गैपिंग बन जाती है तो एक खपीस के माध्यम से उसे ठोक दिया जाता है। तो वही फिक्स करने के लिए मतलब जो फिक्स कर दिया जाता है और जो पट्टिका लगाई जाती है तो वो जोड़ क्या कहलाता है आपका, जिब या काटर जोड़ के अंतर्गत आते हैं। यहाँ पे आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझना है, एग्जाम्पल आप समझेंगे तो आप किसी भी डिफिनीशन को एकदम पूरा विधिवत ढंग से लिख सकते हैं। आगे कहता है कि आपका कि इस समस्या के बचाव के लिए जिब लगाए जाते हैं, जिब वही खची खपीस लगाए जाते हैं, ठीक है। जिब की संख्या एक अथवा दो हो सकती है। जब क्या होता है कि आपका सही रूप से फिक्स ना हो, एक अगर खपीस लगाए उसे सही रूप से फिक्स ना हो तो दो, दो तीन जिब लगाया जा सकता है, ठीक है। आगे बात करें तो जब पिज स्टेप मजबूती से पकड़ बना लेती है तब मुड़ने नहीं देती है। इसके अतिरिक्त जीभ का काटर की अतिरिक्त सतह प्रदान करती है जिससे अधिक अधिक मजबूत पकड़ती है।
कहने का मतलब है कि वहीं पे आपका यहाँ पे देखे होंगे, जैसा कि आप लोग को फिगर के माध्यम से दिखा दे, ये आपका पूरा पार्ट क्या आपका बेलन है। अब बेलन में क्या होता है, एक सॉफ्ट इधर से लगा दिया गया, एक सॉफ्ट इधर से लगा दिया गया, दोनों सॉफ्ट को क्या कर दिया, एक कटर के माध्यम से फिक्स कर दिया गया। अब क्या है, कुछ समय तक ये प्रोसेस तो घूमेगा, घूमने के बाद क्या होता है, जो कटर में हो गया कुछ ना कुछ गैपिंग बन जाती है, गैपिंग बनने की वजह से क्या होता है, कुछ ना कुछ घर्षण उत्पन्न होने लगता है। तो उन घर्षण को रोकने के लिए, मतलब यहाँ से कुछ प्रवेश कराने के लिए किसका प्रयोग कर दिया जाता है, तो आपका जिब का प्रयोग कर दिया जाता है, मतलब खापीस का प्रयोग कर दिया जाता है। तो ऐसा जोड़ क्या कहलाता है आपका, जिब या जिब जोड़, जिब या कांटा जोड़ के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको फिगर के माध्यम से दिखा दे तो फिगर जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, ये आपका क्या हो गया आपका, ये क्या हो गया आपका, ये बेलनाकार आकार हो गया, और ये क्या आपका सॉफ्ट हो गया। सॉफ्ट के अंतर्गत क्या है, कटर लगा दिया गया है, और कटर के अंतर्गत ये पार्ट आप देख पा रहे हैं, जैसा कि आप लोग को ये पार्ट है, ये क्या है आपका, तो एक जिब लगाई दी गई है, जिससे क्या होता है आपका जो सॉफ्ट हो गया और बेलनाकार हो गया वो सही रूप से सटीक रूप से अब मजबूती पकड़ लिया जाए, ठीक है। तो I hope guys यहाँ पे आपको एकदम इजी ढंग से समझ में आया होगा स्लीव या काटर जोड़ और जिब या काटर जोड़ के बारे में। तो बस गाइस आज के इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।